Good morning student, myself रणजना मिश्रा, Department of Psychology, मारवारी कॉलेज राच आज हम लोग व्यक्तित्यों के प्रकार पढ़ेंगे, Types of Personality मनोवेग्यानिकों ने व्यक्तित्यों को भीन भीन प्रकारों में पाटा है जिसमें प्रमूख है, प्रकार उपागम, जिसे टाइप अप्रोच कहते हैं, तथा सीलगुन उपागम, जिसे ट्रेट अप्रोच कहते हैं पहला हम लोग देखेंगे प्रकार उपागम, टाइप अप्रोच इसमें तीन मनोब ज्यानिकों का नाम प्रमुक रूप से आता है पहला क्रेस्मर के व्यक्तित्तु प्रकार दुसरा सेल्डन के व्यक्तित्तु प्रकार और तीसरा यूं के व्यक्तित्तु प्रकार पहला हम लोग देखेंगे क्रेस्मर के व्यक्तित्तु प्रकार क्रेश्मर्स पसनार्टी टाइप क्रेश्मर्स ने अनेक मांसिक रोगियों का अधियन करके अपनी पुस्तक, फीजिक एंड कारेक्टर में सारिरिक बनावत और चित प्रवरिती यानि टेमप्रामेंट के आधार पर व्यक्तित्तु को चार भागों में पाटा है पहला, इस्थुलकाय प्रकार, पिक्निक टाइप दूसरा, क्रिसकाय प्रकार, एस्थेनिक टाइप तीसरा, पुष्टकाय प्रकार, एथेलोटिक टाइप चौथा, मिस्रकाय प्रकार, डाइस प्लास्टिक टाइप पहला स्थुल काय प्रकार पिक्निक टाइप ऐसे व्यक्ति गोल मटोल सरीर वाले होते हैं इनका सरीर भारी हाथ पैर छोटे छोटे गर्दन मोटी चेहरा चोड़ा तथा पेट निकला होता है ये स्वभाव से अराम तलब तथा बातूनी होते हैं ये भोजन प्रिय, मृदुभासी तथा मिलनसार भी होते हैं ऐसे व्यक्तियों में मानसिक रोगों की उत्पत्ती होने पर उत्सा विशाद मनोविक्रिती यानि म्यानिक डिप्रेशिप साइकोसिस होने की सम्भावना अधिक रहती है इस तरह के चित प्रव्रिती को साइकोलाइड कहा जाता है सेकेंड क्रिशकाय प्रकार एस्थेनिक टैड ऐसे व्यक्ति दुबले पतले तथा लंबे होते हैं इनके बाहूं पैरों एवं गर्दन की हड्डियों से पतले पन का अभास होता है इनकी कमर जुकी हुई मानस्पेशियां पतली और कमजोर तथा सरीर का भार भी कम होता है ऐसे व्यक्ति सांत भावुक संकोची एकांत प्रिय एवं कल्पना में विचरने वाले होते हैं इस तरह के व्यक्तियों में मानसिक रोगों की उत्पत्ति होने पर मनोविद्यालिता यानि सिजोफ्रेनिया होने की संभावना ज्यादा रती है इस तरह के चित प्रवरिती को सिजोइड कहा जाता है थर्ड पुष्ट काई प्रकार एथलेटिक टाइप ऐसे व्यक्ति सुद्र सुगठित सरीरवाले तथा हिरिष्ट पुष्ट होते हैं फी विक्षित होती हैं ये उचाई तथा मोटाई में काफी संतुलित होते हैं आता ऐसे व्यक्ति खिलाडी तथा पहलवान जैसे होते हैं सुभाव से ऐसे व्यक्ति साहसी, व्यवारकुसल, तथा सामाजिक होते हैं फोर, मृष्ट मिस्र काई प्रकार डाइस प्लास्टिक टाइप क्रेश्मर ने इस चोथे प्रकार में वैसे व्यक्तियों को रखा है जिन में उपरियुक तीनों प्रकारों का मिस्रन अथ्वा मिला जूला रूप पाया जाता है अर्था जब कोई व्यक्ति उपरियुक तीनों प्रकारों में फिट नहीं होता तो उसे इस प्रकार में रखते हैं तो इस प्रकार हमने क्रश्मर के व्यक्तित्य प्रकार में कितने प्रकार पाए? चार प्रकार अब हम लोग Selden के व्यक्तित्य प्रकार को पढ़ेंगे Selden के व्यक्तित्य प्रकार Selden's Personality Type शेल्डर ने अपने अध्यनों के आधार पर अपने पुस्तक द वेराइटीज में सारिरिक बनावर और चित प्रवरिती या स्वभाव के आधार पर व्यक्तितुक तीन प्रकार का बताया है पहला गोलाकार प्रकार एंडोमर्फी टाइप दुसरा आयताकार प्रकार मेसोमर्फी टाइप और तिसरा लंबाकार प्रकार एक्टोमर्फी टाइप पहला गोलाकार प्रकार एंडोमर्फी टाइप ऐसे व्यक्ति नाटे मोटे तथा देखने में भारी लगते हैं इनका सरीर चिकना, पेट बड़ा तथा निकला हुआ होता है सेल्डन का यह प्रकार क्रेस्मर के स्थूल का प्रकार से मिलता जूलता है स्वभाव से इस प्रकार के व्यक्ति आराम तलब, खुस मिजाज, भोजन प्रिय एवं गहरी नीन सोने वाले होते है ऐसे व्यक्ति समाज के अनुमोदन और प्रशंसा की तेवर इक्छा रखते है सेल्डन ने ऐसे व्यक्ति के चितपत परवित्ति को विशुरेटोनिया कहा है सेकेंड आयताकार प्रकार मेसो मर्फी टाइड ऐसे व्यक्ति मानस्पेशियों एवं हड्डियों से मजबूत एवं सक्तिशाली होते है इनका सरीर गठा, हिस्ट पुष्ट तथा मजबूत दिखाई देता है सेल्डन का यह प्रकार क्रेस्मर के पुष्ट काय प्रकार से मिलता जूलता है स्वभाव से इस प्रकार के व्यक्ति साहसी, सक्तिशाली, प्रतियोगी तथा अपने अधिकार के प्रति जागरुक और क्रियासिल होते है सेल्डन ने ऐसे व्यक्ति के चित प्रवरित्यु को सोमेटो टौनिया कहा है थर्ड लंबा कार प्रकार, एक्टोमर्फी टाइप ऐसे व्यक्ति दुबले पतले, लंबे तथा कोमल होते हैं सारीरिक रूप से ये दुर्बल होते हैं अता, परिश्रम माले कामों के लिए अक्षम होते हैं सेल्डन का यह प्रकार, क्रिस्मर के क्रिस्काय प्रकार से, सभाव से इस प्रकार के व्यक्ति, संकोची, भावुक तथा एकांथ प्रिय होते हैं ये सारीरिक रूप से कम क्रियासिल होते हैं तथा थोड़ा ही काम करने पर थकान का अनुभव करने लगते हैं सेल्डन ने ऐसे व्यक्ति के चित प्रव्रिति को सरीबो टोनिया कहा है अगले मनोवग्यानिक का नाम है योंग अब हम लोग तिसरे मनोवग्यानिक योंग के व्यक्तित्तु प्रकार को देखेंगे योंग स्पस्नाल्टी टाइप योंग ने व्यक्तित्तु का वर्गी करन व्यवहार के प्रव्रितियों के आधार पर किया है इसे मनोवग्यानिक प्रकार यानि साइकलोजिकल टाइप्स भी कहते है व्यक्तित्तु का यह वर्गी करन आज भी प्रचली थे इनकी अनुसार व्यक्तित्यों के दो प्रकार है पहला अंतरमुखी यानि इंट्रोवर्ड और दुसरा बहिरमुखी यानि एक्स्ट्रोवर्ड पहला अंतरमुखी अंतरमुखी व्यक्तित्यों के व्यक्ति आत्म केंद्रीप यानि सेल्फ सेंटर्ड होते हैं उन्हें पाहे विश्यों में रूची नहीं रहती हैं। वे अपनी आविश्यक्ता उदेश तथा कल्पना में ही लीन रहते हैं। ऐसे व्यक्ति समाज में मिलना जुलना पसंद नहीं करते हैं। ये सभाव से संकोची, सर्मीले तथा दब्बू होते हैं। इन्हें एकांत अधिक पसंद आता है। इनका व्योहार बाहरे दुनिया के अपेक्षा इनर फ्यक्टर से अधिक प्रभावित होता है। वैज्यानिक, कवी, दार्शनिक आधिप्राया अंतर मुखी व्यक्तितु के होते हैं। सेकेंड, बाहिर मुखी, एक्स्ट्रोवर्ट। बाहिर मुखी व्यक्तितु के व्यक्ति सोभाव से व्यवहार कुसल, समाजिक एवं मिलनसार होते हैं। ये बर्तमान को अधिक महत्व देते हैं इन में किसी विशय पर निर्ने लेने तथा उसे कार्यानवित करने की छमता भी अधिक होती है ये दूसरात देते हैं अत इनके मित्रों की संख्या अधिक होती हैं साधी विवा समाजिक समारों अधि में पूरी रुची के साथ बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं ये किसे भी परिस्थिती का सामना द्रिर्टा से करते हैं इन में धारिय, लगन, द्रिर्टा, सहियोग, आधिक की भावना अधिक पाई जाती हैं इसी कारण ऐसे व्यक्ति नेता, समाज सुधारक तथा समाजिक कारे करता अधिक होते हैं इस प्रकार जूंग ने दो भागों में व्यक्तितु को बांटा पर उन्होंने आगे चल कर यह अनुभव किया कि कुछ व्यक्ति न तो पूरी तर अंतर मुखी होते हैं और नहीं बहीर मुखी अनेक लोगों में दोनों प्रकार के गुन पाए जाते हैं अतर इस समस्या के समाधान के लिए यूंग ने एक और व्यक्तितु प्रकार का प्रस्ताव दिया जिसे उभए मुखी काते हैं इस तरह के व्यक्तितु में दोनों प्रकार की विशिस्ताएं पाई जाती हैं इस इस्थिती को नॉर्मन प्रोबेबिलिटी कर्व द्वारा दिखाएं तो ये सपस्ट हो जाएगा कि अधिकांस व्यक्ति ओसत के निकट होते हैं कि तथा बहिर मुखी दोनों ही व्यक्तितु के गुन मिले रहते हैं इस प्रकार इसपस्ट है कि योंग के व्यक्तितु प्रकार आज भी पहले की तरह मानने हैं क्योंकि इस व्यक्तितु प्रकार की पुष्टी आईजेंक ने भी अपने सोधो द्वारा किया है क्यों अपने से व्यक्तितु अब हम अंतर मुखी तथा बाहिर मुखी व्यक्तित्तों रकारों में अंतर देखेंगे Distinguish between Introvert and Astrovert Personality Types अंतर मुखी व्यक्तित्तों के व्यक्ति पहला यूंग के अनुसार अंतर मुखी प्रकार के व्यक्ति एकांध प्रियर एवं आदर्सवादी विचारों के होते हैं वहीं यूंग के अनुसार बहिर मुखी प्रकार के व्यक्ति समाज प्रियर वादी यानि रियालिस्टिक विचारों के होते हैं दूसरा, योंग के अनुसार अंतर मुखी व्यक्ति आत्मगत दिश्टिकोन वाले होते हैं, लेकिन व्यवहार कुसल नहीं होते हैं वहीं बहिर मुखी व्यक्ति तुवाले व्यक्ति वस्तुगस दिश्टिकोन वाले होते हैं, लेकिन व्यवहार कुसल होते हैं तीसरा अंतर मुखी व्यक्तित्तू वाले व्यक्ति किसी विशय पर सेघ्र निर्नाई नहीं ले पाते हैं साथ ही साथ यह निर्नाई को देरी से क्रियानवित भी करते हैं वहीं बहिर मुखी व्यक्तित्तु वाले व्यक्ति किसी विशय पर सेघ्र निर्नाई ले लेते हैं साथ ही साथ यह निर्नाई को सेघ्र क्रियानवित भी करते हैं चौथा ऐसे व्यक्ति यानि अंतर मुखी व्यक्ति वाले व्यक्ति भविश्य को प्रधान समझते हैं तथा किसी विशय पर विचार करने में अधिक विश्वास रखते हैं बाहिर मुखी वाले व्यक्ति के व्यक्ति बर्तमान को प्रधान समझते हैं तथा किसी विशय पर विचार करने से ज़्यादा कारी करने में अधिक विश्वास करते हैं पांचमा, ऐसे अंतर मुखी व्यक्ति वाले व्यक्ति अपने सारीरिक सुखों पर विशेश ध्यान देते हैं, विचारों का महत्व नहीं देते हैं, किन्तु बाहर मुखी वाले व्यक्ति दूसरों की भलाई का विशेश ध्यान देते हैं, ये दूसरों के लिए मन, सरीर अध च्छटा योंक के अनुसार अंतर्मुखी व्यक्तितु वाले व्यक्ति को प्राय मनोग्रस्ती बाध्यता मनोविक्रिती अब्सेसिप कंपलसिप साइकोसिस नामक रोख से ग्रसित होने की संभावना अधिक होती है जबकि बहिर मुखी व्यक्तित्तु के व्यक्ति को राय हिस्टिरिया नामक रोग से ग्रस्थ होने की संभावना अधिक होती है साथवा ऐसे व्यक्ति यानि अंतर मुखी व्यक्ति अल्पभासी, संकोची, चिंता ग्रस्थ तथा असांत प्रकृति के होते हैं जबकि बहिर मुखी व्यक्ति धारा प्रवाह बुलने वाले आक्रमक चिंता मुख तथा प्रशंसा प्राप्त करने वाले होते हैं आठवा अंतर मुखी व्यक्ति कल्पना शिल होते हैं अतर ये वैज्यानिक कवी तार्षनिक आधी होते हैं जबकि बहर मुखी व्यक्ति सामाजिक कारियों में रूची लेते हैं, अतर ये नेता समा सुधारक सामाजिक कारेकरता आधि होते हैं. इस प्रकार इसबस्ठ हुआ की अंतर मुखी तथा बहर प्रकारों में कई अंतर हैं. जित्तो के प्रकार के अंतरगत टाइप एप्रोच यानि प्रकार उपागम का अधियन किये अगले क्लास में हम लोग ट्रेट एप्रोच यानि सिर्ग उपागम को पढ़ेंगे ठीक है? ठैंक यू